हाँ जी स्टूडेंट्स, हम अपना पार्ट नंबर थर्टीन एक तिनका उसके क्वेश्चन आंसर कर रहे थे। हमने अपनी फर्स्ट वीडियो में इसके फर्स्ट थ्री क्वेश्चन आंसर किए थे। नेक्स्ट आज हम आगे कंटिन्यू करते हैं। इसका फोर्थ क्वेश्चन है, घमंडी की आंख से तिनका निकालने के लिए उसके आसपास लोगों ने क्या किया? इसका उत्तर, घमंडी की आंख से तिनका निकालने के लिए उसके आसपास के लोगों ने कपड़े की मूठ बनाकर उसकी आंख में डाली। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक तिनका कविता में घमंडी को उसकी समझ ने चेतावनी दी। आगे पंक्ति है, एटता तू, आगे मैंने डैश डैश लिखा है और लास्ट वाली लाइन लिखी है, आप अपनी बुक से देख सकते हैं कि क्या है। इसी प्रकार की चेतावनी कबीर ने भी दी है। तिनका का जो सेकंड पंक्ति है वो भी मैंने उसका जो फर्स्ट लाइन है वो लिखी है और आगे डैश डैश डालकर लास्ट वाली लाइन लिखी है, गनेरी हुई। तो आप जो दोनों पंक्तियां अपनी बुक से देख सकते हैं कि क्या है, उन्होंने क्या पूछा है, इन दोनों में क्या समानता है और क्या अंतर। तो चलिए इसका उत्तर देखते हैं। उपयुक्त काव्यांश के माध्यम से कवि ने यह संदेश दिया है कि अहंकार नहीं करना चाहिए, क्योंकि एक छोटा सा तिनका भी अगर आंख में पड़ जाए तो मनुष्य को बेचैन कर देता है। इन दोनों काव्यांशों की पंक्तियों में अंतर, दोनों काव्यांशों में अंतर यह है कि हरिओम जी द्वारा लिखी पंक्तियों में किसी प्रकार के अहंकार से दूर रहने की चेतावनी दी गई है, क्योंकि एक तिनका भी हमारे अहंकार को चूर कर सकता है। छोटे से छोटे वस्तु का अपना महत्व होता है। दोनों में घमंड से बचने की शिक्षा दी गई है। प्रत्येक तुच्छ समझी जाने वाली वस्तु का अपना महत्व होता है। तो ठीक है बच्चों, आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद है आप सबको समझ में आ गया होगा। धन्यवाद।